मित्रों अजे पावा सेक्टर, एनेजी सेक्टर अने कोल सेक्टर ना मंत्रिशी गुजरात नी पहली मुला का दैवाया साथ अनो यहां स्वागत करा हूं मावियो गणी विकत्वा राज्ये माँ था देश नी अंदर आशेक्टे नागा लिजया हूं बटे कया बदा इश्यूस थे इश्यूस के ते रिसॉल्ट था है अब बतीज बोड़ डिटेल माँ चर्चा करी आकी टीम लिए आवाया था अने दरिक डिपार्टमें ना अधिकर्यों भिया सेक्टर नी अंदर आजे भाग ली दो निरिजया माथूर चैपर्सन सेंटर इलेक्षी अथोरिटी शी बी एंशर्मा ज्वाइन सेक्रेटरी मिनिस्टर पावर बाजु माँ शी दिवेंद्रवें चोधरी अधिशन सेक्रेटरी जोती बेन अरोरा ज्वाइन सेक्रेटरी श्वे विकासा अलन्ड अवा अनेक अनेक ज्वाइन सेक्रेटरी थी माड़ी आज एक तरिके से मेरा पहला ओफिशल टूर है दिल्ली के बाहर जो मैं मंत्री पर संबालने के बाद आया हूँ सबसे पहले तो बहुत अच्छा लगा कि नरेंद्र भाई मोदी जी के ही राज्य में आने का मुझे मौका मिला हमारे प्रधान मंत्री श्री जिन्होंने एक तरीके से हम सब को देश को दिशा दी है आगे किस पकार से परिवर्तन किस पकार से आगे आने वाले दिन देश की जनता के सेवा में ये सरकार चलाएगी सबसे पहले तो पहुंचने पे मुझे सोभाग्य हुआ कि मैं साबर मति आश्रम में गया और मेरा 14 वर्षों के बाद आज साबरमती आश्रम जाने का मौका मिला मुझे सन 2000 जैन्वरी में मैं आया था लास्ट वहाँ पे आज वहाँ पे साबरमती रिवर्फरंट डिवेलप्मेंट भी उसी के साथ साथ देखके बहुती आनन्द आया कि वास्तव में अगर बापू को कुछ शद्धानजली हो सकती है तो वो उनका जो सबसे प्रियस सब्जेक था शुद्धता और स्वच्छता और वो एक तरीके से गुजरात में साबरमती आश्रम के साथ साबरमती रिवर्फरंड डिवेलपमेंट से सही अर्थ में शद्धानजली दी है बापू को